आज के दिन मेरे पुझी पिदाजी का स्वर गवास हुआ था यह तारीक यह तिती पिछले एक दसक से लगतार स्रीयमताब बच्चन कि इस मृति में और वी इस दिन मुझे मेरे पिदाजी के इस अधार के लिए संदेश बेशते हैं जब दो व्यक्तियों में बहुत अटूस्ने होता है और उसमें उसक्रम या अधिक आपक्षाय और पक्षाय होती है उन संबंदों में बहुत उबाल आता है और बड़े उग्र प्रतिविया होती है कि संबंद जितना अधिक निकट होता है उसके टूटकी चुबन भी उतने मुक्रिय होती है कि पिछले दस वर्सों से मैं बच्चन पिर्वारत से नहीं सिर्फ अलग रहा है बलकि अभी प्रत्न किया कि उनके दिल मेरे लिए नफरत है लेकिन आज जो है कि अम ताब बच्चन जी ने फिर मेरे पिता जी का सुमरन किया है तो मुझे ऐसा लगा कि कि इसी सिंगापूर में दस साथ पहले गुर्दय के लिए मैं और अमी जी प्लग बग दो मेंदे तक साथ रहे और उसके बाद हमारा उनका साथ शूट सा गया है लेकिन दस वर्स वी जाने पर भी उनकी दरंतरता में कोई बादा नहीं आई कि और लगातार अन्य का उस्तरों पर जाहिए मेरा जन्म दिवस हो अध्मा मेरे पृताजी की कि कि स्वर्वास का दिनों हर दिन को इस मरण कर अपने कर्दब का निरोहन करते रहें तो मुझे लगता है कि मैंने भियान अफ्शक रूफ से ज्यादा अबुरता दिखाएं साथ से उपर जिवें के संध्या होती है और एक बार फिर मैं जिंदिगे और बहुत की चुनावती के बीच से बुज़र रहा है मुझे लगता है कि सारजुनिक रूफ से मुझे और कोई कारव नहीं तो इस कारव कि हमसे उम्र में बड़े हैं कि उनके प्रती नर्मी रखनी चाहिए थे और जो कटु बचान मन बोला उसके लिए खेद भी प्रकट कर देना चाहिए कि मेरे मन में कटुदा और नफरत से ज्यादा उनके ब्योहर के प्रती निराशा रहे है कि उनके मन में लगता है ना तो निराशा है ना तो कटता है कि कोई ने कोई भाव है कि इसलिए अपने पिता जी को संधाजली देते विए कि सद्धरस उमन उन्होंने उनके आधर में व्यक्ति हैं उसका संप्रेशन करते हुए इस्वर से ही प्राथना है कि सबको इस्वर उनके कर्मों का नुसार यसको चीद नया दे और यह हमें इस अब इस्वर को छोड़ना चाहिए बजाए इसके कि हम इस्वर के कामकाज में खुद दखलें बहुत बहुत दनवाद हम यह मुझे आपके सब्सक्राइब